तो भाई लोग, क्या हाल चाल? तो यार, जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में तुमसे पूछा था, क्या तुम्हें Acer Nitro 5 और Lenovo IdeaPad Gaming 3 का एक डिटेल कंपैरिजन देखना है? तो तुम में से ज़्यादातर लोगों ने कहा था हाँ भाई, एक डिटेल कंपैरिजन भी बना दो। तो ये लो यार, बना दिया। तो यार, मैं तुमसे पहले ही कह दूँ, मैं इस वीडियो को छोटा से छोटा रखने की कोशिश करूँगा और जितने भी मेजर डिफरेंस है ना दोनों लैपटॉप के बीच, हम उन पे बातें करेंगे और एंड में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि आपको कौन सा लैपटॉप लेना चाहिए। तो यार तुम लोग वीडियो लाइक वगैरह नहीं करते हो, लाइक वगैरह कर दिया करो यार, तुम्हारे भाई का ही चैनल है। और तो और ऐसा बढ़िया बढ़िया कंटेंट और देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। चलिए यार बिना टाइम वेस्ट के आज का कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो यार तुमको स्टार्टिंग में ही बता देता हूँ, जब मैंने वो Acer Nitro 5 की वीडियो बनाई थी तब नाइट्रो का प्राइस चल रहा था फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़, काफ़ी सस्ता मिल रहा था। लेकिन अब उसका प्राइस वापस से नॉर्मल हो चुका है, अब वो वापस से सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का हो चुका है और Lenovo IdeaPad Gaming 3 अभी भी सिक्सटी थाउजेंड का है। तो करंट प्राइस और करंट सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए हम इस कंपैरिजन को करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं दोनों लैपटॉप के Processor से। तो दोनों ही लैपटॉप में हमको देखने को मिलता है Ryzen 5 5600H, जो कि एक छः कोर बारह थ्रेड वाला काफ़ी बढ़िया सी पी यू है। इसकी हमें बेस क्लॉक स्पीड 3.3 गीगाहर्ट्ज़ की देखने को मिलती है और बूस्ट क्लॉक स्पीड 4.2 गीगाहर्ट्ज़ देखने को मिलती है। तो दोनों लैपटॉप में सेम ही Processor है, तो सिमिलर परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगी। एक से दो परसेंट का डिफरेंस हमें परफॉर्मेंस में देखने को मिलेगा क्योंकि लैपटॉप अलग अलग है। Graphics Card हमें दोनों में सेम ही मिल जाता है, जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी, चार G B G D D R six वाला, और गेमिंग परफॉर्मेंस और जी पी यू परफॉर्मेंस भी दोनों में हमको सिमिलर ही देखने को मिलेगी। तो देखो परफॉर्मेंस है ना, उसमें आपको जो ओवरऑल डिफरेंस देखने को मिलेगा वो एक से दो परसेंट उससे ज़्यादा देखने को नहीं मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि लैपटॉप अलग-अलग होते हैं तो हल्का बहुत बहुत माइनर सा परफॉर्मेंस डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। बात करते हैं RAM की। दोनों लैपटॉप में हमको आठ जी बी की RAM देखने को मिल जाती है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाली, लेकिन Acer Nitro 5 में हम RAM को थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। वहीं Lenovo IdeaPad Gaming 3 में हम RAM को सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। देखो यार अब थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड करने की ज़रूरत पड़ती तो नहीं है, sixteen G B RAM more than enough होती है ऑलमोस्ट सारे क्या कहते हैं सॉफ्टवेयर्स के लिए, बहुत इक्के दुक्के ही होता है जिसमें थर्टी टू जी बी RAM की ज़रूरत पड़ जाती है, और लैपटॉप्स में शायद ही कोई थर्टी टू जी बी तक RAM अपग्रेड करता है। फिर भी यार आप उसमें थर्टी टू जी बी तक कर से, कर सकते हो नाइट्रो में, तो नाइट्रो का ये एक प्लस पॉइंट है, ठीक है। बात करते हैं Storage ऑप्शंस की। तो Acer Nitro 5 में हमें देखने को मिलती है टू फिफ्टी सिक्स जी बी की N V M E S S D plus one T B का हार्ड डिस्क कॉम्बिनेशन। वहीं आपको Lenovo IdeaPad Gaming 3 में पाँच सौ बारह जी बी की N V M E S S D देखने को मिलती है सिर्फ, ठीक है। अब यह जो Storage ऑप्शन है ना वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करती है। फॉर एग्जांपल मेरा पर्सनल चॉइस होती है हमेशा टू फिफ्टी सिक्स जी बी की S S D plus one T B की हार्ड डिस्क का कॉम्बिनेशन।
क्यों? क्योंकि यार जो एसएसडी होती है ना वो मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस फास्ट कर देती है, स्मूथ कर देती है। मैं सारे अपने क्या कहते हैं जो इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है जो मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ और जितने भी बेसिक यूटिलिटी टूल्स है ना सारे मैं अपने एसएसडी में इंस्टॉल कर देता हूँ, और जो बाकी बचे हुए गेम्स वगैरह हो गए, मूवीज़ हो गए, वो मैं आराम से हार्ड डिस्क में स्टोर कर सकता हूँ, ज़्यादा स्टोरेज भी मिल रही है। तो यार ये मेरे को फ़ायदा लगता है। बाकी कुछ लोगों को पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी सिंगल पसंद होती है, वहीं क्योंकि पाँच सौ बारह जी बी जो होती है ना वो कभी कभी कम पड़ जाती है, मेरे को वो इसीलिए नहीं पसंद। लेकिन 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 Lenovo IdeaPad Gaming 3 में ना आपको एक हार्ड डिस्क का स्लॉट मिल जाता है, तो आप फ्यूचर में हार्ड डिस्क लगा सकते हो। वहीं Acer Nitro 5 थोड़ा और आ गया, आपको हार्ड डिस्क का स्लॉट मिल रहा है, हार्ड डिस्क लगी लगाई मिल रही है, उसमें एसएसडी भी लगी लगाई मिल रही है और एक एक्स्ट्रा एसएसडी का स्लॉट भी है, मतलब आप एक और एसएसडी भी लगा सकते हो उसमें बाद में। वहीं आपको सिर्फ उसमें क्या कहते हैं एक N V M E S S D का स्लॉट मिलेगा जो पहले से ऑक्यूपाइड है और एक हार्ड डिस्क का स्लॉट है। तो फिर अब Nitro 5 आगे निकल गया, ठीक है। अब थोड़ी और बातें कर ली जाए, बात करते हैं बिल्ड की। तो बिल्ड दोनों की सिमिलर है, प्लास्टिक बॉडी, ठीक है। अब कोई ज़्यादा लाइक बिल्ड इश्यूज ना नहीं है, लैपटॉप लाइक अच्छा, प्लास्टिक की क्वालिटी अच्छी है, बिल्ड सिमिलर है, बिल्ड में वैसे भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। बात करते हैं Display की। दोनों लैपटॉप में हमको 15.6 इंचज़ की फुल एच डी Display मिलेगी और क्या कहते हैं 45% एन टी एस सी का कलर गैमेट है। Acer Nitro 5 की जो ब्राइटनेस है वो 300 निट्स की है और क्या कहते हैं लेनोवो की ब्राइटनेस 250 निट्स की है। इंडोर में ना दोनों में ही कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, इंडोर में दोनों ही बढ़िया लेंगे, लेकिन आउटडोर में ना लाइक हल्की सी लीड में आ जाता है यहाँ पे आपका Acer Nitro 5। Refresh rates की बात करूँ तो 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको नाइट्रो में मिल जाता है और लेनोवो में आपको 120 हर्ट्ज़ का मिलता है। तो अब 144 हर्ट्ज़ ज़्यादा है तो यार थोड़ा प्लस पॉइंट है, बाकी 144 हर्ट्ज़ और 120 हर्ट्ज़ में ना इतना ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, तो येस आप 120 हर्ट्ज़ को भी कंसीडर कर सकते हो। बट 144 हर्ट्ज़ ज़्यादा है तो लेनोवो क्या कहते हैं Acer Nitro 5 लीड में है अभी भी, ठीक है। और आगे बात कर ली जाए तो बात कर लेते हैं Thermals की। तो यार Thermals में ना Acer Nitro 5 slightly better है लेनोवो से। इसका मतलब ये नहीं है कि लेनोवो के Thermals बेकार हैं, लेनोवो के Thermals भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। लाइक हीटिंग इश्यूज हमें दोनों ही लैपटॉप में नहीं देखने को मिलते हैं, काफ़ी सही दोनों लैपटॉप में टेम्परेचर्स कंट्रोल्ड रहते हैं। लेकिन अगर हम दोनों के लैपटॉप्स दोनों लैपटॉप्स के Thermals का कंपैरिजन करेंगे ना तो यहाँ पे नाइट्रो आगे निकल के आ जाता है। और तो और नाइट्रो के अंदर ना हमें एक सॉफ्टवेयर मिल जाता है नाइट्रो सेंस, उससे हम फ़ैन की स्पीड को बहुत अच्छे से कस्टमाइज़ कर पाऊंगे। लाइक पूरा आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो कि सीपीयू का फ़ैन इतनी आरपीएम की स्पीड के साथ घूमेगा और जीपीयू का फ़ैन इतनी आरपीएम की स्पीड के साथ घूमेगा। दोनों दोनों ही फैंस को ना आप अच्छे से बढ़िया करके कस्टमाइज़ कर सकते हो दोनों फ़ैन स्पीड। वही मेरे हिसाब से नाइट्रो में ये ऑप्शन हमें ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। तो येस लेनोवो नाइट्रो इसीलिए थोड़ा आगे निकल जाता है। अब नाइट्रो का प्राइस भी इसीलिए ज़्यादा ही है। बात करते हैं Battery. तो Battery यार दोनों इंपॉर्टेंट होती है, Battery की बात करना इंपॉर्टेंट होती है, ये मैं समझ गया हूँ। पहले मैं Battery की बात नहीं करता था लेकिन अब मैं सुधर गया हूँ। अब और तुम्हें कुछ चाहते हो कि मैं और भी चीज़ें सुधारूँ तो मेरे को कमेंट में बताओ यार, वीडियो को लाइक भी करो अगर तुम यहाँ तक देख रहे हो, ठीक है।
बात करते हैं Battery की, तो यार Battery में भी Nitro 5 एक लीड ले लेता है। Nitro 5 में हमें 57.5 वाट आवर की Battery मिलती है, लेनोवो में हमें 45 वाट आवर की Battery देखने को मिलती है। अब बेसिक यूजेज में कितना डिफरेंस आएगा, आधे घंटे से एक घंटे का। गेमिंग में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, दोनों बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। तो गेमिंग हमेशा लैपटॉप को प्लग इन करके ही करा करो। बेसिक यूजेज में आधे से एक घंटे का फ़र्क आएगा, उससे ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। एक और एडवांटेज यहाँ पे Acer Nitro 5 में है, वो है Ports की। आपको ना Acer Nitro 5 में एक USB 3.2 टाइप A का पोर्ट एक्स्ट्रा देखने को मिलता है। Total 3 USB 3.2 type A ports, type C port, Ethernet port और HDMI port और हेडफोन जैक, ये सब हमको नाइट्रो में मिल जाता है। वहीं आपको दो USB 3.2 टाइप A के पोर्ट मिलते हैं, टाइप सी मिल जाता है, HDMI मिल जाता है, एथरनेट मिल जाता है, हेडफोन, ये सारे आपको लेनोवो में देखने को मिल जाते हैं। तो एक extra USB 3.2 type A का पोर्ट हमें मिल जा रहा है एसर में। तो यार दो स्लॉट, जो दो Ports है ना लेनोवो में, वो कम पड़ जाते हैं। क्यों? आपने यार आ, क्या कहते हैं, माउस कनेक्ट कर दिया, दूसरा एक एक्सटर्नल Keyboard कनेक्ट कर दिया। अब आपको कोई और चीज़ कनेक्ट करनी पड़ गई, जैसे कि पेन ड्राइव हो गई या कोई और USB कनेक्ट करनी पड़ गई, तो आपको एक निकालना पड़ेगा, माउस या Keyboard को डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। तो येस, ये भी एक हल्की सी एडवांटेज है। और इन्हीं छोटी छोटी एडवांटेज से ना लेनो एसर का प्राइस ज़्यादा है, और येस इसके लिए ना पैसा ज़्यादा देना वर्थ इट रहता है। एक और यहाँ पे हमारी एसर की एडवांटेज वो है, अब ये आपको शायद एडवांटेज ना लगे लेकिन कुछ लोगों के लिए ये एडवांटेज रहती है, वो है Keyboard. एसर में ना हमको 4 जोन RGB Keyboard देखने को मिल जाता है, और गेमर्स को तो आप जानते हो ना लाइटों से कितना प्यार होता है उनका, बस चले ना तो वो लाइटें लपेट के ही शादी वादी कर ले, उनके साथ ही सुहागरात मना ले। लेकिन अब आपको लाइटों से इतना फ़र्क नहीं है, तो येस आपको लेनोवो में एक क्या कहते हैं सिंगल कलर बैकलाइट, जो कि वाइट कलर की बैकलाइट मिल जाती है, अब आपको उसमें नाइट्रो में RGB मिल रही है। तो ये भी अब आप पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा लेना है, ठीक है। बात करूं फाइनल Conclusion की, यहाँ पे मैंने आपको कंपैरिजन करके बता दिया, यहाँ पे क्लियर विनर आपके सामने निकल के आ चुका है Acer Nitro 5। लेकिन Acer Nitro 5 फिर छः हज़ार रुपये महंगा भी तो है। अब अगर आप अपना बजट नहीं लेके जा पा रहे हो ना Acer Nitro 5 जितना, तो येस आप Lenovo IdeaPad Gaming 3 को परचेस कर सकते हो। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि वो लैपटॉप ख़राब है, वो लैपटॉप बहुत अच्छा है, अपने बजट में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है, जो वो चीज़ें ऑफर कर रहा है वो काफ़ी सही है, ठीक है। तो यार ऐसी कोई बात नहीं है कि Lenovo IdeaPad Gaming 3 ख़राब है, जिस बजट में वो आ रहा है, येस अगर आप 66,000 तक बजट नहीं ले जा पा रहे हो तो आप उसको ईजिली ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी अगर आपका बजट है तो yes obviously you should go for क्या कहते हैं नाइट्रो, क्योंकि जो वो फीचर्स एक्स्ट्रा आपको दे रहा है ना उसके लिए पाँच छः हज़ार रुपये देना वर्थ इट रहेगा।
अब मैं आपको एक और बात कहता हूँ कि ना नाइट्रो के प्राइस पर थोड़ी नज़र बना के रखो, इसका प्राइस कभी भी कम हो जाता है, क्या पता दो दिन बाद ये फिर से साठ हज़ार का पहुँच जाए, क्योंकि लास्ट टाइम इसका प्राइस फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ चल रहा था और अभी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड है। तो यस, इस पर भी लाइक इसके प्राइस पे भी नज़रें बना के रखो। और यस, ओवरऑल विनर तो नाइट्रो है, लेकिन वो छः हज़ार रुपये महंगा भी है, ये ध्यान रखना। और नहीं बजट बढ़ा सकते हो तो you can easily go with Lenovo IdeaPad Gaming 3, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यस, यही कुछ था आज की वीडियो में। होप आपको समझ आ गया होगा आपको कौन सा लेना है। अब मैं सही बताऊं, अगर आप अभी भी ना लाइक नहीं डिसाइड कर पा रहे हो कौन सा लेना है, तो येस आप कमेंट्स में मेरे से डिस्कस कर सकते हो, मैंने अपनी पूरी कोशिश कर दी है। और आप Instagram पे आके भी मुझ-, मुझसे डिस्कस कर सकते हो, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई बात नहीं, फॉलो नहीं करना, आप डायरेक्ट मैसेज कर दो, मैं रिप्लाई कर दूंगा, आपकी मदद कर दूंगा। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही। पसंद आई हो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो बढ़िया बढ़िया कंटेंट ऐसा ही देखना चाहते हो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।